प्रात्मिक साला तुलसी, विकास खंड नवागड, जीला जांजगीर चापा, 36 गड़ में आता है यहां प्रात्मिक साला 7-8 साल से जरजर इस्थिती में पड़ा हुआ है यहां पर करीबन 40 बच्चे बैठते हैं इसके स्कूल के किनारे में एक अतिरिक्त भवन है जिसमें दो कमरे हैं इसी कमरे में पहली से पांचवी तक के बच्चे बैठते हैं एक कमरे में तिसरी और पांचवी के बच्चे बैठते हैं और दूसरे कमरे में पहली, दूसरी और चौथी क्लास के बच्चे बच्चे बैठते हैं। प्रधान पाठी का द्वरा बताया जा रहा है कि वो कई बार सरपंज को आवेदन देदे करके ठक गई हैं, मगर इसकूल के लिए कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है। सासन की लापरवाही बच्चों के लिए बहुत ही गलत प्रभाव पढ़ रहा है। एक ही क्लास में बैठ करके सभी बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, जिसने बच्चों का पढ़ाई प्रभावित हो रहा है। मैं हूँ व्रिंदा आजाद और यह है मेरा समुदा है। इस स्कूल में कितना क्लास में है। कितना क्लास में लगता है दो दो रूमें कैसे बढ़ते हैं आप लोग। कितना क्लास में अब पहली बच्चों कार को यही दिखाना चाहती हूँ कि जब गवर्मेंट इतना साला के लिए पैसा दिया जाता है उसके बाद भी यहाँ पे प्रात्मिक साला नहीं बन पाया है सिक्षा ही बच्चों का भविस्या है मगर यहाँ पे देखा जा रहा है कि एक कमरे में तीन क्लास लग रहा है पहली दूसरी और चौथी जब चौथी का पढ़ाई होता है तो पहली और दूसरी के बच्चों को डिश्टप होता है और एक कमरे में तीसरी और पांची के बच्चे बैठते हैं जब पांची के बच्चों का पढ़ाई होता है तो तीसरी क्लास को डिश्टप होता है जाने यहाँ पे देखा जा रहा ह कि बच्चों का पढ़ाई प्रभावित हो रहा है इस वीडियो को देखने वाले सभी दर्सकों से मेरी गुजारिस है कि ग्राम पंचाय तुलसी का मोबाइल नंबर 76978495939 को कॉल कर दबाव बनाये ताकि जल्द से जल्द ग्राम पंचाय तुलसी का प्रात्मिक सालब बनने पाए और सभी बच्चों को पढ़ाई की सीधा मिलने पाए मैं हुवरिंदा आजाद ब्लास पुशतिस गड़ इंडिया अनहर्ट के लिए